नमस्कार दोस्तो फेंटसी टैलेंट आप यूटूब चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है आज का जो वीडियो है टी-20 ब्लास्ट के लंका शायर और डर्वी शायर के मैच की है ध्यान से देखिएगा छोटी सी वीडियो में बहुत सारी इंफॉर्मेशन आपको प्रो कोई ऐसा मैच है जिसको मैं वीडियो में कवर नहीं कर पा रहा हूं और मुझे लगता है कि वो आप लोगों के लिए जरूरी है तो वो भी मैं आप लोगों को टेलेग्राम पर दे दूँगा तो बस आपको क्या करना है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओ जो पहला ल मैच दोस्तों ये वाला जो होगा दा ओल्ड ट्रैफर्ड मैंचेस्टर में ये मैच होने वाला है अगर बात करें पिछले दो मैचिस की जो इस मैदान पर खेले गए उन दोनों मैचिस में लंका शायर ने 180 प्लस का स्कोर कर दिया था तो अगर आप उन स्कोर को दिखोगे तो आपको क्या लगेगा कि एक हाई स्कोरिंग ग्राउंड ले जहां पर 180-190 का स्कोर बन जाता है लेकिन अगर यहां के स्कोरिंग पैटन की बात अगर आप देखोगे तो आपको क्या देखने मिलेगा कि 150 से लेकर 170 की बिच का जो स्कोर है इस मैदान पर 15 वार बना है और 150 से कम का स्कोर 16 बार बनाए और अगर हाई स्कोरिंग की बात करें तो टोटल 19 बार हाई स्कोरिंग मैचेस हमने यहां पर देखे हैं तो कुल मिला कि जो 31 बार या तो एवरेज स्कोर रहा है या एवरेज से थोड़ा सक कम हमने देखा है तो इतना ही कुछ स्कोर हम expect कर सकते ह तो बहुत ज्यादा इस ट्रॉंग टीम है अगर आप उनका बैटिंग लाइन अप देखो गे तो उनके पास में लियाम लिविंग स्टन है उनके पास में पी सौल्ट है उनके पास में तो टिम डैविट जैसे खिलाडी है जो की बहुत कम गिंदों में बहुत बड़ा स्को और है वह 150-160 के आसपास आपको देखने मिल जाएगा या फिर इससे भी कम हो सकता है तो इसी रिए आपको यह ध्यान रखना को टॉस की वक्त की कौन सी टीम पहले बैटिंग कर रही है तो टॉस आपके लिए इंपोर्टेंट है तो टेलेग्राम पर मैं आपको बता दूगा क कि कौन सी टीम टॉस जीत के क्या करने वाली है अब लास्ट जो दो मैचेस खेले गए थे जरा वहां अज़र टालते हैं तो लंकर शायद ने किया 183 का स्कोर किया तो टिम डैविड ने 60 रन का स्कोर किया नंबर 6 पर बेटिंग करते हुए दूसरी तरफ वाल के 171 रन थे जिसमें कॉलिन मुन्रो ने 53 का स्कोर किया दोनों मैचेस में पावर प्ले में हमने कम से कम दो विकेट देख लिये थे और यहां पर जो मैक्सिमम विकेट है वो निकाले थे फास्ट बोल हैं जो की नंबर 3 पर बेटिंग करते हुए 67 का स्कोर किया यहां पर भी पावर प्ले में हमने कम से कम एक विकेट दोनों पारियों में देखा था और फास्ट बोलस का डॉमिनेशन था तो यहां पर फास्ट बोलस थोड़े से जादा आपके लिए प्रभावी रहेंगे मतल दोनों टीमों के हैट टुएट परफॉमेंस के बारे में जब यह दो रोटीम में पिछले साल आमने सामने हुई तो कौन से प्लेयर ने स्कोर किया था जरा वो देख लेते हैं लेकिन लेकिन जिन लोगों ने अभी तक दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं क्या आप यह समझ जाएगा कहीं पर भी तो यह दोस्तों आप लोगों को समझेना चाहिए कि वीडियो को लाइक और शेर करते रहिए का अब अगर बात करें जब यह दोनों टीम है लास्ट टाइम आमने सामने हुई तो डर्भी शायर ने क्या किया था 196 जो इन्हों ने करके दिखाया अब इ बैली ने दो विकेट निकाल दिये थे अब आप देखोगे लंका शहर ने बड़ी आसानी से मैच को विन कर लिये क्योंकि डर्भी शायर की जो गिंद बाजी है न वो अतनी मजबूत नहीं है अब डर्भी शायर ने यहां पर 168 किया जो एक्चॉल इसकोर कर सकते हैं इसमे रीस ने 59 का स्कोर किया डिपलोई के फिर से 34 थे एलेक्स हूज के 28 थे हटसन ने दो विकेट और रीस के दो विकेट हमने यहां पर देखे थे तो दूसरी तरफ है लिविंग स्टन के 94 थे फिर से जॉस बडलर ने 30 प्लस का स्कोर किया फिन एलन ने 29 किया तो एम परकिसन के तीन विकेट हमने यहां पर देखे थे अब दोनों टीमों के बारे में बात करते हैं सबसे पहले लंका शायर पर फोकस करेंगे क्योंकि यह उनका होम ग्राउंड है तो वेन्यू रिकॉर्ट से स्टार्ट करते हैं तो जैनिंग्स जिन्नोंने पिछले मैच में बहुत अच् से उपर का स्कोर क्या है और डैन विलस दोस्तों इनका अगर रिकॉर्ट देखोगे सिर्फ 14 का एवरेज को यह मेंटेन कर रहें तो अभी के लिए अगर ग्राउंड रिकॉर्ट को हम फोलो कर रहें तो डैन विलस को हम छोड़के चलेंगे फिर इसक्रॉफ्ट हैं जिन्हो ने पहले हमें प्रोवाइट कराई थी तो एस्क्रॉफ्ट का जो बैटरी डाउन बहुत जादा नीचे किया टीम ने टिम डैविट और लिविंग स्टन को वन डाउन और सेकिंड डाउन पर प्रमोट कर दिया था जो कि बहुत जादा अनेक्सपेक्टेट था तो कुल मिला मैदान पर 15 विकेट निकाले हैं दी लेंग के खाते में भी 15 विकेट दोस्तों दी लेंब इतने अच्छी गिंदबास नहीं होने के बावजूद भी इस मेदान पर 15 विकेट निकालई है लिएक वूड के खाते में 16 विकिट है और लगबग हर 13 बुल के बात में ये विकिट निकाल कर देते हैं टॉम हाटली ओर्थोडोक्स गेंदबाथ है इन्होंने दौसतो 23 मतलब हर 23 बुल के बात में इस मैदान पे विकिट निकाला है और आर ग्लेसन पिछले दो मैचिस से कमाल कर रहे हैं पावर पिले में जो शुरुआत देती हैं अपनी टीम को वो जबरदस्त है पाँच विकेट इनका हाइस इस मिदान पे और हर दस बूल के बाद में इन्होंने विकेट निकाला है और लास्ट में है मैट पार्किसन 25 बोलों में 44 जो विकेट इनके खाते में शामिल है जिसमें हर 13 बोल के बाद इन्होंने विकेट निकाला है पार्किसन दोस्तों जील में आपके काम आएंगे जील में आप इन्हें अपना कैप्टन बना के चल सकते हैं बाकी में आपको बताऊगँा कि कौन से प्लियर किसको परिशान कर सकते हैं जिसके अक्वर्डिंग आपको ये कलियर हो जाएगा कि कौन से बोलर्ज पर आपको फोकस करना है तो लंका शायर की तरफ से जो पहला नाम है केज जेनिंग्स पा है तो जब ये 28 का जो इनका एवरेज है ये पुराने गिंद बाजू के खिलापता जो कि पहले डर्विश आयर में खेला करते थे तो यहाँ पे अगर हम देखे हैं पहले बेटिंग करते हुए लगबग 17 के एवरेज को मेंटेन कर रहे हैं सेकिंड बेटिंग करते हुए 70 के एवरेज को इन्होंने मेंटेन किया है जिसमें 49 इनका हाइस्ट स्कोर है रिसेंट फर्म को देखते हुए आप टीम में रख सकते हो पिछले अगर जो इनके तीनों मैचिस निकले हैं उनमें से दो बार इन्हें राइटा मीडियम फास्ट बूलर ने आउट किया है और जो इनकी दिक्कत है वो थोड़ा लेग ब्रेक गिंदबाज से ये फस्ते हैं तो सामने वाली टीम में लेग ब्रिक गिनबाज है मैट मैकरन जो की लेग ब्रिक गिनबाज ही करते हैं नमबर दो पहें फिल सॉल्ट फिल सॉल्ट पहला जो मैच खिला था 59 का स्कूर किया और पिछले एक साल में 7 बार 50 से उपर का स्कूर कर चुके हैं इस्पेशली पहले बेटिंग करते हुए ज्यादा बहतर कर लेते हैं क्योंकि पांच बार ये 50 से उपर का स्कूर पहले बेटिंग करते हुए कर चुके हैं दो बार इन्हें राइट आम मीडियम फास्ट बोलर आउट कर चुका है और इनकी अगर हम कमजोरियों की बात करें लेफटा मीडियम के सामने ये 15 के एवरेज को मेंटेन करते हैं और साथ बार ये आउट हो चुके हैं पिछले एक साल के अंदर और लेग ब्रेक के सामने हैं इनका उननीस का एवरेज है तो लेग ब्रेक के तौर पर मेक करें हैं और जो लेफटा मीडियम है वो है हेड़न केर हेड़न केर दोस्तो अच्छे गेंदबास भी है आप इनको काउंट करके चलिएगा फिर नमबर तीन पे हैं दोस्तो लियाम लिविंग्स्टन पिछले मैच में लिविंग्स्टन नमबर तीन पर प्रमोट हुए थे बाकी बैटरी डाउन फिक्स नहीं रहेगा और साथ में ये गिंदबासी करते हुए इन्होंने तीन विकेट भी निकाले थे और लेफ्ट टाम चाइना में इने ज्यादा परिशान करता है हलाकि सामने वाली टीम में अभी वो मौझूद नहीं है और राइट आम फास्ट बोलर के सामने ये पांच बार अपना विकेट दे चुके हैं पिछले एक साल के अंदर तो राइट आम मीडियम फास्ट बोलर जो की थोड़ा सा इने परिशान कर सकता है नमबर चार पर है दोस्तों टिम डैविड पिछले मैच में प्रमोट किये गए थे अच्छी बैटिंग के लिए शुरुवात तो मिली लेकिन अंत नहीं कर पाए और 61 पारियों में 1347 रन किये पिछले एक साल के अंदर चार बार 50 से उपर का स्कूर कर चुके हैं राइटा मीडियम दो बार आउट कर चुका है इनकी जो दिक्कत है वो है लेफ्टा मीडियम से और लेफ्टा मीडियम गेंदबास कौन सा है है जिसका नाम आप यहां पे दूसरी बार देख रहे हो ठीक है इसके पहले भी आप ऊपर एक बा maintain किया है इन्हें पिछले तीन मैचेस में दो बार राइट आम मीडियम और एक बार राइट आम फास्ट बुलर आउट कर चुका है और इनकी जो कमसूरी है वो है कि लेफटा मीडियम के सामने सिर्फ 11 का अबरेज है तो लेफटा मीडियम हैडन केर का नाम आपको एक बार फि दोनों गेंद बार जो कि राइट आम मीडियम है और राइट आम फास्ट बुलर के सामने इनका आठ का अबरेज है नमबर 6 पर आयते स्टीवन क्राफ्ट लगपग 20 का जो स्कोर ही आपको आसानी से करके दे सकते हैं और राइट हैं बैटिंग करते हैं एक स्पेशल बात ज पहले बैटिंग करते हुए कि हैं जिसमें 94 इनका हाइस्ट इसकोर है ठीक है और इन्हें आउट करने वाले गिंद बाजों में लेग ब्रेक और्थोडॉक्स और राइट आम मीडियम हैं जो कि इन्हें अभी तक आउट कर चुके हैं राइट आम फास्ट बुलर के सामने य अभी नहीं है फिर आते हैं दोस्तों गिंद बाज डैनी लेंब पांच पारी चार विकट निकाल चुके हैं अभी तक टरभी शायर के अगेंस्ट जो कि बहुत जादा नहीं है हाइस्ट इनका एक फिर आते हैं लुक वुड पर लूइक विट ने चार पारियों में सिर्फ दो विकेट निकाले हैं और इनका हाइस्ट एक विकेट है हाला कि रिसेंट फॉर्म देखें तो पिछले तीनों मैचिस में विकेट निकाला है जिसके चलते हैं अगर आप टीम में रखना चाहें तो रख सकते हो तॉम हाटली और्थोडॉक्स गिंद बाज हैं दोस्तों औ पिक कर सकते हैं और लास्ट में रिचर्ड ग्लेशन है हाला कि इनके खाते में एक विकेट है लेकिन रिसेंट फॉर्म क्या कहता है कि पिछले तीन मैचिस में आठ विकेट निकाल चुके हैं तो रिचर्ड ग्लेशन वैसे भी मैक्सिम लोगों की टीम में रहेंगे स्मॉल अब हम बात करते हैं दूसरी टीम डर्वी शायर की तो डर्वी शायर की तरफ से पहला नाम है शान मसूद का शान मसूद इस मैदान पर अभी तक कोई भी मैच उन्होंने नहीं खेला है आगे बढ़ते हैं लेकिन दोस्तों उम्बीत करता हूं कि आप सभी लोगों ने तो रीस की बात कर लेते हैं तो इस मैदान पर इन्होंने 96 का स्कोर किया है 59 उनका हाइस्ट स्कोर है और डिप्लोई है जिन्होंने 41 का स्कोर किया है 34 इनका हाइस्ट है मैटसन ने 69 का स्कोर किया है दो बार इन्होंने भी 50 से उपर का स्कोर किया और बी गस्ट जो की टीम के विकेट की परें ब्रूग गस्ट यनों ने 1 पारी में 7 रनों का स्कूर किया है जो कि नूट आउट थे वेन मैंटसन ने इस मैदान पे 2 मैच इस में गिनबाजी भी किये लेकिन उन्हें विकेट नहीं मिला मिकरन को भी स्कूर स्क्विक्षम मसूद हैं जो की open करने आएंगे अब दोस्तों कुछ जो बातें आपको ज़रूरी से ध्यान रखनी है वो देखेगा पहला आप यहां पर देखोगे open बल्लेबाद जो दोनों है वो दोनों है लेफ्ट हैंड एल रीस और जो यहां उपर नाम आपको मिलेगा शान मसूद का द पहले कोई मैच नहीं खेला पहले बैटिंग करते हुए पिछले एक साल में लगभग 50 के एवरेज को मेंटेन किया है तो अगर डर्वी शायर पहले बैटिंग करती है तो यह यहां से शान मसूद एक अच्छी चोईस बन सकते हैं आपके लिए क्याप्टन वाइस वाले गिंदबाज थे एक बार ऑफ ब्रेक गिंदबाज ने आउट किया नॉर्मल सी बात है कि लेफ्टेंड बेट्समेंट के लिए परिशानी खड़ा करेगा और दूसर नाम है और इनकी जो वीकनेस है वह भी ऑफ ब्रेक गिंदबाज है जिसके सामने इनका 25 का फिर आते हैं दोस्तों दूसरे नमर पे एल रीज पर यह भी लेफ्ट हैंड है पिछले तीनों मैचस में कुछ खास नहीं किया बस देखने वाली बात क्या है कि जब इस तीम के खिलाब पिछले साल इन्होंने दो मैचस खेले थे दोनों मैचस में पहले बेटिंग की थी औ और दोनों में इन्होंने अच्छा स्कूर किया था 96 इनका हाइस्ट स्कूर है जो कि 45 साली इन्होंने किया था और पहले बैटिंग करते हुए यह दोनों स्कूर इनकी बैट से निकले थी इस सीजन में राइता मीडियम ने इन्हें परिशान किया है दो बार आउट कर चुके ह हैं तो इनका इस्तवाल अगर गिंद बास मतर कप्तान करता है तो यह फाइदा टॉम हर्टली को मिल सकता है इसके अलावा ओफ ब्रेक गिंद बास के सामने 26 का एवरेज है तो लिविंग स्टन साल 56 और यह नहीं पहले बेटिंग करते हुए किया था लंका शायर के खिलाब इन्हों ने एक मैच खेला है जो कि पिछले साल घेला था और दो बार इन्हें इस सीजन में राइटाम मीडियम आउट कर चुका है और राइटाम मीडियम ही इनकी सबसे बड़ी दिक्कत है आप देख सकते हो एक सो एक बोल खेली हैं जिसमें ग्यारा बार आउट हो चुके मतलब यह मानली जी का पूरी टीम भी सोबर से पहले ही आउट हो गई है क्योंकि एक सो एक बोल मेरे अंदाजन अठारा और के आसपास बनेगा और उसमें यह ग्यारा बार आउट हो चुके हैं तो रिचर्ट ग्लेशन राइटाम मीडियम है दी लेंब तो दी लेंब तो उतने प्रवाफशाली है नहीं तो रिचर्ट ग्लेशन परिशान करेंगे इसके बाद लिश डूप लाए हैं यह इस टीम प्लियर जो की टॉप 3 में आ रहा है और लेफ्ट एंड बैटिंग कर रहा है इसलिए बैटिंग डाउन चेंज होते हुए नजर आएंगे अगर लिविंग्स्टन का यूज लगातार होता रहा तो लिविंग्स्टन की ओवर्स खतम होने का या फिर थोड़ा सा और नीचे जाएंगे फिर यहां पर देखा जाए तो इन्हें जो आउट किया है गेंदबाज ने वहें लेफ्ट आम चाइना मैन और राइट आम ऑफ ब्रेक के सामने यह पांच बार आउट हो चुके हैं तो इसलिए लिविंग्स्टन के जो ओवर से उनसे इन्हें बचाया जा सकता ह है और इनका बैटिंग टाउन तोड़ से नीचे हो सकता है इसके बाद है दोस्तों वैन मैटसें यह प्रपोर्ट किये जा सकते हैं यह बैटिंग और बोलिंग दोनों कर लेते हैं 49 नौट आउट किया था अपने आखरी मैच में जब यह नंबर तीन पर बैटिंग करने इनको ज़्यादा विकेट नहीं मिल पाए अब इन्होंने पहले बैटिंग करते हुए तीन बार 50 से उपर का स्कोर गिया है सेकिंड बैटिंग करते हुए कोई 50 नहीं लगा पाई यह लंका शायर के खिलाब इन्हें आउट कर सकते हैं तो लेफ्ट हाम और्थोडॉक्स है क अगर विकेट मिलता है तो वो वल्लेवाजों की गलती से ही मिलेगा जो कि उनकी परिशानी है फिर है दोस्तों ब्रूक गस्ट जो की टीम के विकेट कीपर है पहले मैच में 54 का स्कोर गया था और पिछली एक साल में इनका पहला 50 था ठीक है और यह जो 50 इन्होंने लगा थ सेकंड बेटिंग करते हुए किया था और्थोडॉक्स से इन्हें भी दिक्कत है क्योंकि 27 बोल में दो बार आउट हो चुके हैं और आफ ब्रेक से 15 बोलों में दो बार यह आउट हो चुके हैं तो यह वही दो गेंदबाज आपके सामने फिर सी आ जाएंगे अब आते हैं है दोस्तों गेंदबाजों मैं तो मेर्फियों मिकरें हैं जो कि live Chry नवाजिंग करते हैं लंकाश र के खिला दा पिछले दो साल में बारह पारियों में 9 विकिट इन्हें निकाल ए हैं इसके बाद हैडन केर हैडन केर सामने वाली टीम के 3-4 बल्लेबाजों को परिशान कर सकते हैं especially पिछले दो मैकेस में दो दो विकिट भी निकाले हैं तो वाइस केप्टन जी के लिए ये भी एक अच्छी दावेदारी पेश करेंगों साथ में बल्ले बाजी कर लेते हैं। तो दस पारियों में 13 विकेट हैं पिछले एक साल के अंदर पहले गिनबाजी करते हुए और सेकंड डिनिंग में तो और भी जदा कमाल किया है नो पारियों में 16 विकेट निकाले हैं। पिछले दो साल में 8 मैचेश के लिए सिर्फ जिसमें 7 विकेट इन्हें मिल पाए हैं जिसमें से पहले गिनबाजी करती हुए 4 विकेट हैं तो सेकंड इनिंग में गिनबाजी करती हुए 3 विकेट निकाले हैं। पिछले दो साल में 13 विकेट निकाले हैं जिसमें पहले गिनबाजी करती हुए 14 विकेट हैं। तो इस्पेशली फस्ट इनिंग में जब गिनबाजी कर रहे हुए तब आप इन्हें पिक कर सकते हो अब कैप्टन वाइस कैप्टन सी में जो यहां पर नाम है उसमें एक नाम में आपको बताऊंगा लिविंग्स्टन जो कि बहुत जादा कन्फर्म है कैप्टन रहेंगे वाइस कैप्टन हमें पिक करना है तो हेड़न केर और शान मसूत और एक नाम और है मैटसिन को आप पिक कर सकते हो वेन मैटसिन को वह गिनबाजी भी करेंगे साथ में अगर विकेट मिल जाता है तो अब टीम कॉमिनेशन क्या कहता है जरा वह देख लेते हैं उंबीद करता और रेफरल कोड जो की सबसे ज़्यादा जरूरी होता है विकास जीरो नो का इस्तेमाल करना बिल्कुल मत भूलिएगा हमारे साथ चुड़े रहने के लिए तो टीम कॉमिनेशन में पी सॉल्ट है के जैनिंग्स को रखा है रीसेंट फॉर्म के चलते हैं टिम डेविड नम एक को पिक कर सकते हो लिविंग सेंट कैप्टन है मिकरन जो के लेग ब्रेक गिनबाजी कर रहे हैं अच्छे विकेट निकाल रहा है इन पर फोकस करेंगे थोड़ा सा एल वोड आर ग्लेशन टॉम हार्टली और हैडन केर मिरवाइस कैप्टन है और यही कुछ कॉमिनेशन आपको मिलेका ड्रीम 11 पर भी जो ड्रीम 11 पर देख सकते हैं बिलकोल आपको कोई भी बदलाब देखने नहीं मिलेका यहां तक कि आपके पास एक क्रेडिट बचा हुआ है हम ऐसा कॉम्बिनेशन कभी तैयार नहीं करते हैं जिससे आपको दिक्कत कि खड़ी हो जाएं क्रे